Bihar में मौसम का पारा तो गिरा है, लेकिन राजनीतिक पारा हाई है। नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। 2024 लोकसभा चुनाव और इस चुनाव को महज कुछ ही महीने शेष है, फिर 2025 में bihar विधानसभा चुनाव है, इसे लेकर तैयारियां जोरों शोरों पर है। तमाम पार्टियों में बड़े-बड़े उलटफेर भी हो रहे हैं। अब ऐसे में 2025 विधानसभा और 24 लोकसभा चुनाव से पहले जदयू में बड़ा उलटफेर होता है। उलटफेर होता है, दिल्ली में बड़ी राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुलाई जाती है। इस बैठक में ये फैसला लिया जाता है कि नीतीश कुमार जो है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष बन जाते हैं, यानी जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीतीश कुमार बनते हैं और lalan singh इस्तीफा दे देते हैं। अब इसके बाद बीजेपी को मौका मिला है लगातार नीतीश कुमार पर सवाल खड़े करने का। बीजेपी के आ, आ, बड़े नेता, bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी, जो कि एक समय नीतीश कुमार के बेहद करीबी माने जाते थे, उन्होंने नीतीश कुमार के लिए कुछ लिखा है। नीतीश कुमार के लिए उन्होंने चिंता जाहिर की है, lalan singh पर कटाक्ष किया है। पहले हम आपको दिखाते हैं आखिरकार सुशील कुमार मोदी ने अपने Facebook अकाउंट पर क्या लिखा है। सुशील कुमार मोदी अपने Facebook पर एक पोस्ट करते हैं और इस पोस्ट में लिखते हैं, lalan singh का चक्रव्यूह। lalan singh केंद्र में मंत्री नहीं बनाए जाने से गुस्से में बदला लेने के भाव से लालू प्रसाद से नजदीकी बढ़ाई, भाजपा से गठबंधन तुड़वाया, आरसीपी सिंह को पार्टी से निकलवाया और जदयू को लगभग बर्बाद कर दिया। सारा खेल कुर्सी का था। lalan singh के हटने से पार्टी में जश्न जैसा माहौल है। lalan singh ने लालू प्रसाद यादव के खिलाफ सारे सबूत इकट्ठा कर जेल भिजवाने के लिए सारे तिकड़म किए। वहीं जुलाई अगस्त 2022 से लालू प्रसाद के इतने करीब क्यों ही होते गए, ये कहना है सुशील कुमार मोदी का। बीजेपी लगातार बीजेपी का कहना है कि नीतीश कुमार ये समझ चुके थे कि lalan singh जो है वो आरजेडी के करीबी होते जा रहे थे, lalan singh लालू प्रसाद यादव के करीबी होते जा रहे थे और यही वजह है कि ऐन मौके पर नीतीश कुमार को समझ आ गया और उन्होंने lalan singh से ये राष्ट्रीय अध्यक्ष की कुर्सी जो है वो छीन ली और राष्ट्रीय अध्यक्ष खुद बन गए। देखिए, bihar में 2024 से पहले कितना कुछ हो रहा है, bihar की राजनीतिक गतिविधियां कितनी कुछ हो रही है, इस पर bihar से लेकर के देश भर की राजनीति गरमाई हुई है। लगातार जदयू जो है वो बैठकें कर रही है। जदयू की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक दिल्ली में हो जाती है, एक बड़ा निर्णय लिया जाता है और इसके बाद जदयू में बड़ा उलटफेर हो जाता है। इसी बीच बीजेपी के तमाम नेता जो है वो नीतीश कुमार के प्रति सॉफ्ट होते नजर आते लगते हैं। बीजेपी का ये कहना होता है कि नीतीश कुमार ये समझ चुके थे, ऐन मौके पर उन्होंने ये फैसला ले लिया और अब जदयू भी बहुत जल्द ही टूटने वाली है, क्योंकि lalan singh बहुत जल्द राजद में शामिल हो जाएंगे और lalan singh जो है नीतीश कुमार को छोड़ देंगे। अब क्या कुछ होगा bihar की राजनीति में, क्या कुछ bihar की राजनीति और कितनी तरफ जाने वाली है, ये तो भविष्य तय करेगी। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation।